Hello students, how are you? कैसे हैं आप? Today in this video we will do the perfect tense. तो परफेक्ट टेंस का मैंने आपको बहुत अच्छा शॉर्ट ट्रिक बताया था, how to learn a perfect. तो परफेक्ट के लिए जैसे हम हाथ का एक ट्रिक बनाते हैं, सिंबल बनाते हैं, तो ये आपका परफेक्ट का सिंबल होता है जब आप किसी को एक सिंबल मेंशन करते हैं that you are looking perfect today, है ना। तो परफेक्ट में आपको ये दिख रहा है, ठीक है। तो how many fingers are left? Three fingers are left. It means these are for has, have and had, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है, जो परफेक्ट का सिंबल होता है उसमें हम थ्री ब्रदर्स की बात कर रहे हैं। It's a simple trick, simple trick से समझाती हूँ आपको। तो तीन ब्रदर की बात कर रहे हैं जब हम परफेक्ट बोलते हैं, ठीक है। किसकी? हैज़, हैव और had. As we already know about the action that were begin in the past and completed before the present time are said to be in the present perfect tense. जैसे कि हमें पता है जो काम हमारा पास्ट में हो चुका है और कंप्लीट हो चुका है प्रेजेंट टाइम के लिए, है ना, तो उसको हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस बोलते हैं। क्लियर? और अगर मैं वैसे सिंपल के लिए बात करूँ तो आपका हैज़, हैव और had. Because of three brothers that's why carry V third form. ये एक छोटी सी एग्जाम्पल ट्रिक है लर्न करने की, how to learn. Clear? Now come back. तो चलिए इतना लर्न हो गया हमें। हैज़, हैव, हैड परफेक्ट में आते हैं और plus V third form use होती है। लेकिन हैज़, हैव जो है वो प्रेजेंट में यूज़ होते हैं और हैड जो है पास्ट में यूज, यूज़ होता है, ठीक है। डी फॉर डेड मतलब कि जो बीत गया, तो ये ध्यान रखिए हैड का डी जो है, अगर कंफ्यूज ना होएँगे तो डी स्टैंड फॉर डेड जो पास्ट में यूज़ होता है। क्लियर? हैज़, हैव प्रेजेंट में यूज़ होता है। तो ये आपका सेंटेंस फॉर्मेशन परफेक्ट के लिए है, has, have, had plus V third. Clear? जैसे आप प्रेजेंट परफेक्ट की बात करें तो देखिए Palak has found the keys. अब हैज़ है, हैज़ के साथ फाइंड आपका वी वन है, फाउंड वी थर्ड है। क्लियर? तो यहाँ पे फाउंड द कीज आपका ऑब्जेक्ट है, पलक आपका सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट हमें पता है फर्स्ट प्लेस पे होता है, ऑब्जेक्ट लास्ट प्लेस पे होता है एफर्मेटिव सेंटेंस में। क्लियर? चलिए अब नेगेटिव सेंटेंस में क्या करेंगे, नेगेटिव सेंटेंस में नॉट लगा देंगे हैज़ हैव के बाद और वी थर्ड। क्लियर? क्वेश्चन में कैसे करेंगे, जब इंटेरोगेटिव क्वेश्चन होते हैं तो helping verb will come at the first place. Has he prayed, ठीक है, हैज़ देन सब्जेक्ट देन उसके बाद वी थर्ड। क्लियर? चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। ये सभी बस आप इतना याद रखिए जो मैं आपको समझा रही हूँ, बाकी सब एज इट इज़ है, उसी पे बेस्ड है। Now come to the exercise. Present perfect मतलब कि आपको क्या लगाना है, हैज़, हैव और प्लस वी थर्ड लगाना है, ठीक है। आपको पता है हैज़ ही she it के साथ लगता है, have I we you they के साथ लगता है, तो शी के साथ हमेशा हैज़ आएगा। क्लियर? रिटर्न वी थर्ड है, राइट वी वन है, रिटर्न वी थर्ड है। अमृत हैज़ सिंगुलर है अमृत, तो सिंगुलर लगेगा, हेल्पिंग वर्ब भी आपका हैज़ होगा, ठीक है। अमृत कुक्ड, ठीक है, हैज़ लॉस्ट थर्ड में आएगा, फोर्थ में हैव कंस्ट्रक्टेड, फिफ्थ में आपका हैज़ रिफ्यूज्ड, सिक्स्थ में हैज़ नेवर मिसबिहेव्ड, सेवेंथ में have never surprised, eighth में हैज़ स्टोलन, नाइन्थ में हैज़ ऑलवेज वांटेड और लास्ट have heard. Same वही है प्रोसीजर, आई के साथ हैव होगा आपका, ठीक है, और we third. चलिए इसमें भी आपको क्या करना है, सेम प्रेजेंट परफेक्ट मतलब कि हैज़ have में चूज करना है। अब शिक्षा सिंगुलर है तो हेल्पिंग वर्ब भी आपका सिंगुलर होगा, तो हैज़ not played आएगा, ठीक है। Is not played नहीं आएगा, क्यों नहीं आएगा, क्योंकि is not played आपका प्रेजेंट रेफर कर रहा है। How long has he lived, has he lived, ठीक है। Third has spoken, fourth has Stuti flown, क्योंकि यहाँ पे हम इंटेरोगेटिव क्वेश्चन से बिलोंग कर रहे हैं तो helping verb will become at first place. Fifth में have not seen, six has managed, Sita has asked, eighth में have they known. Clear. चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। नाइन्थ में have enjoyed, tenth में हैज़ ही वॉच्ड। क्लियर। अब आती है पास्ट परफेक्ट की। पास्ट परफेक्ट में मैंने आपको बताया था हैड आएगा, only had, had V third. Clear, had V third. यहाँ पे आपका बुक में जो है गलत दिया हुआ है, यहाँ पे बेटा यहाँ पे हैज़ नहीं होगा, यहाँ पे हैड होगा, ये बुक में गलत गिवन है, ठीक है। हैड आएगा, हैड और प्लस we third. Negative में had not plus V third. Question में अगर करेंगे तो had plus subject plus V third plus object. Clear, helping verb मतलब कि हैड आएगा आपका। चलिए उसी से रिलेटेड एक्सरसाइज है, करते हैं अब। सी में मेंशन है आपका पास्ट परफेक्ट, मतलब कि वही हैड लगाना है और जो ब्रैकेट में गिवन है प्रेजेंट फॉर्म है, आपको we third form apply करनी है। फर्स्ट में हैड बिगन होगा, had lived second, had performed in third and had forgotten. Forget है फर्स्ट, ठीक है, फॉरगॉटन we third है, तो हैड सीन फिफ्थ में होगा। अब चलिए इसकी बात करते हैं पास्ट परफेक्ट में आपको ये चेंज करके लिखना है। अब देखो वी आर ईटिंग क्या कर रहा है, ये प्रेजेंट कंटिन्यूस बता रहा है, ठीक है। प्रेजेंट कंटिन्यूस मतलब V one plus I N G, helping verb आपका क्या लगेगा, is R M, ठीक है। तो ये क्या कौन सा टेंस में दिया हुआ है, प्रेजेंट कंटिन्यूस में। इसको पास्ट परफेक्ट में चेंज करना है। तो चलिए मैं आपको सभी आंसर्स दिखाती हूँ, ठीक है, कैसे चेंज करेंगे। Now see here all answers, we had eaten, ठीक है, subject plus had plus V third plus जो भी आपका ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। तो we had eaten the cheese sandwiches, Shruti had drawn beautiful portraits, ठीक है।
Fardeen had helped the blind lady cross the street. Radhika had written to her pen friend regularly. Sabina had taken the rest, had taken the test. तो सबीना वही सेम, देखिए यहाँ पे सारे सब्जेक्ट है, ठीक है, हैड है, देन उसके बाद वी थर्ड फॉर्म है, देन जो आपका भी सब्जेक्ट है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट अब बात आई है फ्यूचर की। फ्यूचर में विल शैल होता है, ठीक है, और हमेशा परफेक्ट में फ्यूचर में हैव यूज़ करेंगे हम, हमेशा हैव, और वही है हैज़ हैव के साथ हमेशा वी थर्ड फॉर्म होता है, ठीक है। शैल, विल और हैव प्लस वी थर्ड, इतना ध्यान रखना है आपको। Will, shall, have plus V third, ठीक है, to express the tense of future. Negative में सेम वही है, नॉट लगा देंगे। इंटेरोगेटिव में हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाएगा, देन आपका सब्जेक्ट आ जाएगा, ठीक है, देन आपका जो है ऑब्जेक्ट आ जाएगा। क्लियर? देखिए यहाँ पे सब्जेक्ट है, सॉरी यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है, ये सब्जेक्ट है और ये आपका जो है रिलेटेड टू द सेंटेंस है, जो भी आपको ऑब्जेक्ट लगाना है, ठीक है। जैसे will he gave got prepared by seven, will he have. Come to the next page. चलिए now see the answers here given. E part का है, सेम वही है, विल हैव, शैल हैव, ठीक है, और वी थर्ड लगेगा आपका। तो यहाँ पे लीव गिवन है तो विल हैव लेफ्ट हो जाएगा। यहाँ पे रिसीव है गिवन तो विल हैव रिसीव्ड हो जाएगा, विल हैव रिवाइज्ड हो जाएगा, विल हैव कंप्लीटेड, और फिफ्थ में वी हैव रिटायर्ड। अब यहाँ पे आपको चेंज करना है फ्यूचर परफेक्ट टेंस, मतलब कि वही है will shall plus had plus have आएगा प्लस वी थर्ड आएगा। I shall return by next week. तो चलिए I am going to see all the answers here. The plane will be land at nine P M. Let's see the answer. Now see here the answers. I shall have returned by next week. Okay. The plan will have landed at 9 p.m. They will have finished all the chores in an hour. The concert will have begun when you reached the hall. We shall have left for campaigning by 6 in the morning. So hope you understood this chapter very, very well. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए चैप्टर, इसके बाद जो चैप्टर है वो और उसके आंसर्स के साथ, ठीक है। और लिटरेचर पार्ट हम कंप्लीट कर चुके हैं, आप देखना चाहते हैं तो सर्च मारिए बाय चैप्टर नेम लिखिए यहाँ पे यूट्यूब पे, और उसके बाद बाय Rani sharma। क्वेश्चन आंसर देखने हैं तो क्वेश्चन आंसर डालिए, जैसे कि आपको चैप्टर नेम डालना है कोई भी, फिर लिखिए question answers by Rani sharma, definitely you will get, ठीक है। सो मिलती है नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye to all. Don't forget to like, share and subscribe my channel. Thank you for watching this. Bye bye to all.